समाज के हर तबके के लोग उपेंद्र कुशवाहा जी को पसंद कर रहे हैं तो नीतीश जी डरे सहमे हुए हैं। देखिए, सुशील मोदी जी को ज्ञान का बहुत अभाव है। माननीय उप मुख्यमंत्री जी बिना फीस के वकील, मैं कहता हूं इनको, जेडीयू के नीतीश कुमार के बिना फीस के वकील हैं ये। कि नीतीश जी को अब वक्त आ गया है कि आत्मचिंतन करें, राजनीति से संन्यास ले लें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं लाइव सिटी, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। जिस तरह से आरजेडी ने फिर से एक पोस्टर रिलीज करके बीजेपी और जदयू गठबंधन के ऊपर निशाना साधा है और डबल इंजन की सरकार को एक बेतहाशा सरकार बताया है कि रोजगार भी यहाँ नहीं है, यहाँ के शासन व्यवस्था भी दुरुस्त नहीं है। इसके ऊपर विस्तार से जानेंगे Madhav Anand से। सर, जिस तरह से फिर से आरजेडी एक पोस्टर रिलीज की है, क्या आप उस पोस्टर के समर्थन में हैं?
देखिए, निश्चित रूप से जो आरजेडी ने पोस्टर, सबसे पहले तो पोस्टर जारी करने का काम जेडीयू ने किया था, उसके बाद फिर जो है सो महागठबंधन के लोगों ने स्टार्ट किया, कांग्रेस के लोगों ने भी जारी किया, आरजेडी के लोग लगातार जारी कर रहे हैं, राष्ट्रीय लोक समता पार्टी हम लोग की तरफ से भी शिक्षा और रोजगार के लेके हम लोगों ने पोस्टर जारी किया।
जी। जी।
जिस सरकार के माथे पे इतनी नाकामियां हो, वो सरकार खुद अगर पोस्टर जारी करे तो ये आश्चर्य अपने आप में लगता है। ये तो ये दिखाता है कि जनता का भरोसा पूरी तरह जैसे सरकार खो चुकी है। अब नाकामियों पे नाकामियां, यानी एक दो नाकामियां हो तब तो आज जो है निश्चित रूप से नीतीश जी जेडीयू के सभी लोगों के साथ जैसे बैठक कर रहे हैं। मुझे सुनने में आया जहां मंत्रीगण भी रहेंगे, विधायक रहेंगे, विधान परिषद रहेंगे, सांसद लोग रहेंगे, पदाधिकारीगण रहेंगे।
जी।
मैं कहता हूं इस सब लोगों को आत्मचिंतन करना चाहिए कि बिहार को पंद्रह साल में जो गर्त में धकेलने का काम किया है, चिंतन मनन जो है उसमें करना चाहिए। अगर नहीं चिंतन मनन करेंगे तो बिहार की जनता तो मन बना ही लिया है। अब सौरभ जी आप बताइए, बाबू जगदेव जी की जयंती दो फरवरी को जो है हम लोग मनाते हैं, सबको पता है, तमाम पार्टियां मनाती हैं, किसी एक के नेता नहीं मैं कह सकता हूं, बिहार के मुख्यमंत्री भी वो रहे हैं।
जी।
अब हम लोगों ने सत्रह दिसंबर को मिलर ग्राउंड की बुकिंग के लिए आवेदन दिया था। पच्चीस जनवरी दो हज़ार बीस को हम लोग को सूचित किया जाता है कि आपका आवेदन रद्द किया जाता है, यानी आपके आवेदन को एक्सेप्ट नहीं कर रही है सरकार। अब बताइए, इतनी बड़ी राजनीति, उपेंद्र कुशवाहा जी का जो बढ़ता हुआ जनाधार है, जिस तरह समाज के हर तबके के लोग उपेंद्र कुशवाहा जी को पसंद कर रहे हैं, तो नीतीश जी डरे सहमे हुए हैं। और खासकर जिस समाज से बाबू जगदेव जी आते हैं और उपेंद्र कुशवाहा जी हैं, वो कुशवाहा समाज, कुशवाहा समाज तो आज पूरी तरह उपेंद्र कुशवाहा जी के साथ खड़ा है।
जी। यानी कि आपकी लोकप्रियता से सरकार डरी हुई है।
निश्चित रूप से उपेंद्र कुशवाहा जी और मेरी पार्टी की लोकप्रियता से सहमे डरे हुए हैं।
जी।
यही कारण है कि हम लोगों को उन्होंने जो है हम लोग के आवेदन को जो है रद्द करवाने का काम किया है। अरे क्या उनकी पब्लिक प्रॉपर्टी है क्या मिलर ग्राउंड?
ये तो जनता की प्रॉपर्टी है। जनता की प्रॉपर्टी पहले भी हम लोग कार्यक्रम करते आए हैं वहाँ। अभी देखा आपने आमरण अनशन भी हम लोगों ने वहीं किया। अभी जो हम लोगों ने मानव कतार शिक्षा रोजगार पे जो लगाने का काम किया, मिलर हाई स्कूल के जो है ग्राउंड में ही लगाने का काम किया था। तो आप बाबू जगदेव जी की जयंती पे आप इतने डरे सहमे हो गए कि कुशवाहा समाज, अरे कुशवाहा समाज तो निश्चित रूप से आपके इस कुकृत्य मैं कहता हूं जो आपने अनैतिक काम किया है उस काम के लिए आपको माफ नहीं करेगी।
जी।
उपेंद्र कुशवाहा जी का जनाधार तो लगातार बढ़ता ही जा रहा है और कुशवाहा समाज आपको माफ नहीं करेगा। पूरी तरह एकजुट जो है माननीय उपेंद्र कुशवाहा जी के साथ है और आगे भी रहेगा।
सुशील कुमार मोदी ने सर एक ट्वीट कर ये कहा है कि सीए एनआरसी को लेकर के विपक्ष जिस तरह से हाई तौबा कर रही है, उससे साफ नजर आता है कि एक धर्म के, एक समुदाय के निन्यानवे परसेंट लोग इसका सिर्फ विरोध कर रहे हैं और इसमें कोई सम्मिलित नहीं है।
देखिए, सुशील मोदी जी को ज्ञान का बहुत अभाव है। सुशील मोदी जी भले फाइनेंस मिनिस्टर बने हुए हैं, लगातार बने हुए हैं, इतना लंबा वक्त अगर किसी व्यक्ति को अगर मौका मिले और बिहार की अर्थव्यवस्था चरमरा जाए तो मैं उनके बातों पे हम कमेंट करना भी उचित नहीं समझता हूँ। मुझे नहीं लगता है कि उनके बातों पे मुझे कमेंट करना चाहिए।
आप सीरियस नहीं लेते सुशील कुमार मोदी को?
नहीं, मैं सीरियस नहीं लेता हूँ, मैं एकदम नहीं ले रहा हूँ। अरे आपको अगर इतना लंबा वक्त तक फाइनेंस मिनिस्टर बनने का मौका मिला, आज आप बिहार में एक भी निवेश नहीं ला पाए, बिहार को आपने गर्त में डाल दिया। आज मेरे युवा अपने आप को उपेक्षित महसूस कर रहे हैं। क्या बिहार में संभावनाएं नहीं हैं रोजगार के? रोजगार का सृजन नहीं किया जा सकता है, निवेश नहीं लाया जा सकता है? अरे जो व्यक्ति हमेशा से पिछले दरवाजे से उप मुख्यमंत्री बनते आए हों, आज तक जो है एक विधानसभा का चुनाव जो व्यक्ति नहीं लड़ा, वो व्यक्ति बिहार के हित की बात क्या करेंगे?
उनका कहना है कि जो उनकी पंद्रह साल की सरकार थी आरजेडी के, उसमें जो पलायन हो रहा था रोजगार को लेकर के आज कम है और आज रोजगार मिल रही है राज्य में।
आप अपनी तुलना क्या बीसवीं शताब्दी से करना चाहते हैं सौरभ जी? नहीं, आप मुझे बता दीजिए, आज एक ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की बात होनी चाहिए ना।
जी।
बीसवीं शताब्दी में आप चाहते हैं, आप चाहते हैं कि उन्नीसवीं शताब्दी से जो है सो बीजेपी के लोग जेडीयू के लोग तुलना करें। अरे अगर आपने विकास किया होता, माननीय उप मुख्यमंत्री जी बिना फीस के वकील, मैं कहता हूं इनको जेडीयू के नीतीश कुमार के बिना फीस के वकील हैं ये, तो बिना फीस के वकील आप बने बनते फिरते हैं। अगर आपने विकास किया रहता तो आप अपनी तुलना पिछले पंद्रह साल से नहीं करते। आप अपनी तुलना कह, कहते कि मैं तुलना के लायक ही नहीं हूं, मैंने इतना काम किया कि मेरी तुलना पिछले पंद्रह साल से नहीं की जा सकती। आपने बिहार को बर्बाद करने का काम किया है। ये नीतीश जी और इन दोनों की जुगलबंदी जो है बिहार को जो है सो गर्त में पहुंचाने का काम किया है।
जी।
जो अब नई सरकार भी बनेगी उसके लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज होगा कि इन समस्याओं से जो है सो मुक्ति जो है सो बिहार को दिलावे।
एक लास्ट क्वेश्चन सर कि एक तरफ है महागठबंधन सीए एनआरसी को लेकर के आज बैठक कर रही है बिहार में, और दूसरी तरफ है नीतीश कुमार भी एक बैठक कर रहे हैं जिसमें उनके तमाम सांसद विधायक सम्मिलित होंगे। क्या नजर आ रही है कि दोनों तरफ से कुछ नया आएगा?
कुछ नहीं, देखिए मैं क्या बोला कि नीतीश जी को अब वक्त आ गया है कि आत्मचिंतन करें।
राजनीति से संन्यास ले लें। बहुत लंबा वक्त जो है सो बिहार की जनता ने उनको दिया है। मुझे नहीं लगता है कि इतना लंबा वक्त अब बिहार के किसी भी नेता को बिहार की जनता देने जा रही है।
जी।
इतना लंबा वक्त माननीय नीतीश कुमार जी को मिला। और एक मानव होने के नाते मैं कहता हूँ, सबका लिमिटेशंस होता है। जितना इनको करना था, मैं कहता हूँ पहले टर्म में उन्होंने अच्छा काम किया, बाद के जो दो टर्म इनके रहे उसमें पूरी तरह ही फ्लॉप रहे। इनकी एक भी नीति का सही रूप में क्रियान्वयन नहीं हुआ। आज बिहार त्रस्त है। मैं माननीय नीतीश जी को तो दोषी मानता ही हूँ, साथ ही साथ इनके जो सिपह सलाहकार लोग हैं, मंत्रिमंडल के जो सदस्यगण हैं, जो सिर्फ जो है चापलूसी करके जो है हवाबाजी जैसे करते हैं, मुझे लगता है सबका दोष है। अब वक्त आ गया है कि ये लोग आत्मचिंतन करें, बिहार की जनता से क्षमा मांगें और हम सब लोग मिलके ना, अब हम सब लोग मिलके बिहार के भविष्य को संवारने का काम करेंगे। और मैं युवा होने के नाते कहता हूं, बिहार का भविष्य उज्जवल है, पलायन भी रुकेगा, निवेश भी आएगा, शिक्षा व्यवस्था को भी दुरुस्त किया जाएगा, स्वास्थ्य व्यवस्था को भी दुरुस्त किया जाएगा, अगर आपकी नियति अगर सही हो। इस सरकार की नियति ही सही नहीं है, जो सरकार सिर्फ सत्ता में बना रहना चाहती है, चाहती है कि मुख्यमंत्री का कुर्सी कभी ना मुझे छोड़ना पड़े। अरे मुख्यमंत्री की कुर्सी अस्थायी होती है क्या? आप जीवन भर मुख्यमंत्री के कुर्सी पे बैठे रहेंगे? अब कुर्सी खाली कर दीजिए, वक्त आ गया है, नहीं तो बिहार की जनता कुर्सी जो है सो आपसे छीन लेने का काम करेगी।
तेजस्वी यादव को बैठाना चाहते हैं सर।
देखिए, जो भी व्यक्ति बैठे, महागठबंधन की सरकार बनेगी, निश्चित रूप से मैं कहता हूं एक नया व्यक्ति मुख्यमंत्री बनेगा।
जी।
कौन बनेगा वो तो बिहार की जनता डिसाइड करेगी, लेकिन इतना तय है कि हम सब लोगों को नीतीश कुमार और सुशील मोदी जी से मुक्ति जैसे दिलवाने का हम लोग काम करेंगे।
जी।
इस सुशील मोदी जी और नीतीश जी ने दोनों बर्बाद करने का काम किया है बिहार।
शुक्रिया सर, थैंक यू.
समाज के हर तबके के लोग उपेंद्र कुशवाहा जी को पसंद कर रहे हैं, तो नीतीश जी डरे सहमे हुए हैं। देखिए, सुशील मोदी जी को ज्ञान का बहुत अभाव है। माननीय उप मुख्यमंत्री जी बिना फीस के वकील, मैं कहता हूं इनको जेडीयू के नीतीश कुमार के बिना फीस के वकील हैं ये। कि नीतीश जी को अब वक्त आ गया है कि आत्मचिंतन करें, राजनीति से संन्यास ले लें।